नमस्कार मित्रों, यहाँ पे मेरे पास इन्फिनिक्स का Hot 11s, इसको यूज करते हुए ऑलमोस्ट यार 10 दिन से ज्यादा हो चुके हैं। आज की वीडियो में आपको इसका फुल टू फाइनल रिव्यू देने वाला हूं कि किस तरीके का आपको ये फोन देखने को मिलता है। फिलहाल आप आपको ये ग्यारह हजार रुपए का देखने को मिल जाएगा, इसका फोर और सिक्सटी फोर जीबी वाला वेरिएंट। क्या वर्थ it है आपको बाई करने के लिए कि नहीं है, आज की वीडियो में पूरा बताऊंगा। उससे पहले भी तो आपने नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो नीचे रेड कलर वाला बटन यार जरूर से दबा देना। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक किए बिना यार बिल्कुल भी मत जाना। इस बार जो इन्फिनिक्स ने काम किया है ना डिस्प्ले के अंदर, वो काफी सही किया है। 6.78 इंच की आपको फुल एचडी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है। मतलब अगर आप देखोगे पुरानी जनरेशन में हॉट 10 वगैरह में तो उसके अंदर आपको सिर्फ एचडी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती थी, लेकिन अब यार यहां पे आपको डिस्प्ले की क्वालिटी फुल एचडी प्लस कर दी गई है। साथ ही साथ इसके अंदर 90 हर्ट्ज भी आपको देखने को मिल जाता है। यहां पे आप देखोगे तो आपको पंच होल वाली अब डिस्प्ले देखने को मिलती है, वाटर ड्रॉप नॉच गायब हो चुके हैं एंड बेजल्स एंड चिन्स वगैरह भी काफी सही आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। मैं कहूंगा ओवरऑल यार डिस्प्ले की क्वालिटी भी आपको काफी सही देखने को मिलेगी एलसीडी के हिसाब से। आउटडोर ब्राइटनेस भी आपको काफी सही देखने को मिल जाती है। विजिबल आपको रहेगा आराम से, आपको कोई इशू ज्यादा नहीं आने वाला है इसकी आउटडोर विजिबिलिटी में। इंडोर में तो है ही यार काफी अच्छी तरीके से आपको विजिबल मिलता है। क्वालिटी वगैरह डिस्प्ले की आपको काफी सही मिलेगी, कंटेंट व्यूइंग के लिए काफी अच्छा आपको ये देखने को मिल जाता है। हालांकि मैं इन्फिनिक्स से एक और चीज कहूंगा कि यार प्लीज अब वाइड वाइन एल वन सर्टिफिकेट भी देना शुरू करो, क्योंकि यार डिस्प्ले काफी बड़ी है, काफी अच्छी क्वालिटी है, लेकिन यार जैसे कुछ ऐप्स रहते हैं, प्राइम वीडियो हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, उसके अंदर जब तक वाइड वाइन एल वन का सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा आप फुल एचडी के अंदर कंटेंट नहीं वॉच कर सकते। वो चीज को यार मैं पर्सनली थोड़ा सा मिस करता हूं, तो वो चीज़ एक और थोड़ी इंप्रूवमेंट में जाए तो काफ़ी सही होगा। बाकी डिस्प्ले क्वालिटी ओवरऑल मुझे काफ़ी सही लगी है। उसी के अलावा इस बार यार डुअल स्पीकर भी इसके अंदर दिया हुआ है। अब स्पीकर की क्वालिटी अगर आप पूछोगे तो देखो सिंगल स्पीकर से तो ऑफकोर्स बेटर देखने को मिलेगा, लेकिन यार इतना भी ज्यादा इमर्सिव एक्सपीरियंस नहीं है। इनके जो नोट सीरीज में डुअल स्पीकर था वो मुझे ज्यादा बेटर लगा था, इसमें डिसेंट सा आपको डुअल स्पीकर देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी आपको बैक में इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है। तो इस बार थोड़ी सी चॉइस मुझे सही नहीं लगी कि बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, क्योंकि फिंगरप्रिंट सेंसर तो है फास्ट, उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन यार साइड में आजकल चल रहा है ना, मतलब अगर आप देखोगे डिजाइन वाइज तो बैक में अब थोड़ा सा ओल्ड जनरेशन टाइप लगने लगता है प्राइस पॉइंट के हिसाब से। आप एग्री करोगे मेरे साथ, लेकिन यार अब बैक में दिया है तो यही चॉइस आपको देखने को मिलेगी। मतलब फिंगरप्रिंट सेंसर में कोई इशू नहीं है, बस यार जो प्लेसमेंट है I think यार अब वॉल्यूम बटन में रहती थोड़ा और एक्सपीरियंस जो है ना मजेदार हो जाता। बाकी यहीं पे बात कर लेते हैं इसकी बिल्ड वगैरह की। तो देखो यार इन्फिनिक्स अब वही पुरानी अपनी जो चीजें हैं वही चल रहा है उसी को लेके, मतलब बिल्ड आपको एवरेज अच्छी सी खासी देखने को मिल जाएगी। पीछे आपको मैट फिनिश में देखने को मिल जाता है, ये प्लास्टिक बिल्ड आपको देखने को मिल जाती है। हालांकि मैं इन्फिनिक्स से कहूंगा कि थोड़ा और भी ये जो डिजाइन वगैरह में है थोड़ा और ध्यान दे। मतलब यार इनके पुराने फ़ोन मैंने देखे क्या मस्त डिज़ाइन देखने को मिलता था, इसके अंदर वो जो अपील है ना मस्त वाली, वो उतनी मुझे नहीं आ रही है, पर्सनली फील नहीं हो रही है। डिज़ाइन थोड़ा और बेटर किया जा सकता था। हालांकि कैमरा मॉड्यूल उन्होंने काफ़ी सही यहाँ पे चेंज किया है, ये आप देख पाओगे, ये काफ़ी ट्रेंडिंग लुकिंग लगता है। लेकिन फिर वही उसके साथ जब फिंगरप्रिंट आ जाता है तो थोड़ा सा ऐसा ओल्ड जनरेशन टाइप लगने लगता है। वरना यार डिजाइन इन हैंड फील मैं कहूँगा आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। वन हैंड यूजर्स मैं तो आसानी से कर सकता हूँ, मुझे कोई इशू नहीं है। मे बी यार आपको थोड़ा बहुत इशू हो क्योंकि फ़ोन काफ़ी बड़ा आपको देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन तब भी यार एक हैंडी फ़ोन है या लाइट वेट फ़ोन है, इतना हैवी भी आपको नहीं देखने को मिलता है, आराम से आप इसको यूज़ कर पाओगे। बाकी इसी के अलावा एक चीज़ और मैंने यहाँ पे मिस करी है कि इसके अंदर आपको डुअल माइक का सपोर्ट नहीं देखने को मिलता है, सिंगल ही माइक आपको देखने को मिलता है। डुअल माइक यार ये काम करता है कि एक माइक जो नॉइज है उसको कैंसिल कर दे, तो वो चीज़ इसके अंदर कम देखने को मिलती है। हालांकि जब आप बात करोगे तो इतना ज़्यादा मेजर इशू आपको डिफरेंस नहीं पता चलेगा, लेकिन रहता है तो थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आपको जरूर से देखने के लिए मिलता है। बाकी बात रही कनेक्टिविटी की, तो इसके अंदर फोर जी वोल्टी का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है, दोनों ही सिम में आप लगा सकते हो, फोर जी वोल्टी दोनों में चलता है आराम से। फोर जी प्लस का सपोर्ट हालांकि आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा। वाईफाई वगैरह की भी स्ट्रेंथ आपको काफी सही देखने को मिल जाती है, उधर भी कोई इशू नहीं है। प्रोसेसर आपको इसके अंदर लेटेस्ट मीडियाटेक का हीलियो जी एटी एट देखने को मिलता है। जी एट्टी फाइव से माइनर इंप्रूवमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा, लेकिन अगर बात करूं इंप्लीमेंटेशन की तो इसके अंदर काफी अच्छी करी हुई है। I don't know क्या कमाल किया है, लेकिन यूआई के साथ इसका एक्सपीरियंस काफी स्मूथ मुझे लगा है। आपको यार इसमें ज्यादा कोई लैग्स या जिटर्स वगैरह नहीं देखने को मिलेंगे, एक स्मूथली वर्किंग आपको यहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाता है। यूआई का भी कमाल मैं कहूंगा, या मैं कहूं जी एटी एट काफी अच्छा ऑप्टिमाइज इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे स्क्रॉलिंग हो गया, डे टू डे टास्क हो गया, मल्टीमीडिया चलाना हो गया, आपको कोई भी इशू इसके अंदर नहीं आने वाला है। एकदम मैं आपको दिखाऊं तो ट्विटर भी यहाँ पे 90 हर्ट्ज के ऊपर आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा और स्क्रॉलिंग भी आपको देख पाओगे कि डिसेंट सी आप यहाँ पे कर सकते हो। अब यहाँ पे ये 90 हर्ट्ज वो वाली मत समझना कि आपको बहुत ही बीस पच्चीस हजार वाली 90 हर्ट्ज मिल जाए, ये आपको इस प्राइस रेंज में जो 90 हर्ट्ज मिलती है इतनी ही स्मूथ आपको देखने के लिए मिलेगी। मैं कहूँगा प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको काफी सही देखने को मिल जाती है, ज्यादा कोई कंसर्न नहीं है। बाकी उसी के अलावा बात रही गेमिंग वगैरह की, तो वो भी आप इसके अंदर अच्छे से कर पाओगे स्मूथ, और 40 एफपीएस में आप बीजीएमआई इसके अंदर खेल सकते हो। और मैंने खेला है यार बिना फ्रेम ड्रॉप के आपके लिए अच्छे तरीके से 40 एफपीएस में ये चलता हुआ मुझे मिल रहा है, बहुत ही सही गेमिंग मुझे लगी है। बाकी हीटिंग वगैरह ज़्यादा इसके अंदर नहीं होती है, ओवर हीट बिल्कुल नहीं होता है। हीटिंग जरूर से होगी, जैसे 42 43 तक चला जाएगा। जैसे मैंने हाफ एन आवर से ज़्यादा इसके अंदर गेमिंग करी तो 42 के आसपास टेम्परेचर चला गया था, तो वो चीज़ आपको देखने के लिए मिल जाती है। बाकी जी एटी एट के साथ मैं कहूँगा ये काफ़ी अच्छा ऑप्टिमाइज इसकी यूआई के साथ इन्होंने करा हुआ है। बाकी बात रही यूआई की, तो वही एक्सओएस इसके अंदर एंड्रॉइड 11 बेस्ड आपको देखने को मिलती है। अब I think यार इंप्रूवमेंट और भी ज़्यादा करने की इसके अंदर ज़रूरत है इन्फिनिक्स वालों को। मतलब यार देखो यूआई तो काफ़ी सही है, काफ़ी सारे फीचर्स के साथ आपको देखने को मिलती है, बस वही है ना ब्लोटवेयर वगैरह इसके अंदर यार आप कम करने की जरूरत है। काफ़ी सारे ब्लोटवेयर आते हैं, नोटिफिकेशन आपको पाम स्टोर हो गया, इनके कौन कौन सा स्टोर अलग अलग देखने के लिए मिलते हैं, सबके नोटिफिकेशन आपको फोन मास्टर, आहा गेम वगैरह देखने को मिलेंगे, जिनको आप अनइंस्टॉल भी नहीं कर सकते। तो मे बी यार वो चीज़ को भी और थोड़ा सा इंप्रूव कर दें यूआई के अंदर, तो I don't think कि यूआई में आपको कोई और इशू आएगा। मतलब गैशेस वगैरह काफ़ी अच्छे मिलते हैं, power marathon mode, kid mode, बहुत सारे गेम बूस्टर मोड वगैरह सब आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। और एक और गेम बूस्टर का तो फंक्शन मैं आपको बताऊं, या वॉल्यूम बटन को एज अ ट्रिगर भी यूज कर सकते हो, तो वो मुझे काफ़ी सही लगा यार कि यूआई के अंदर, तो वो उतना ज़्यादा मुझे कोई इशू नहीं है। बस यार यही ब्लोटवेयर वगैरह से थोड़ा छुटकारा और दिला दें तो काफी सही आपके हो जाएगा। बाकी बात रही बैटरी की, तो आपको सेवन टू एट आवर्स का बैटरी बैकअप इसके अंदर आराम से देखने को मिल जाएगा। 90 हर्ट्ज की डिस्प्ले है तो थोड़ा अगर आप हैवी टास्क करते हो तो सेवन आवर्स के आसपास देखने को मिलेगा, वरना आप एट आवर्स से प्लस भी इसके अंदर खींच सकते हो आराम से। वन डे का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। बाकी 18 वॉट की fast charging type C cable के साथ यहाँ पे दी हुई है, तो 18 वॉट आपको चार्ज करने में दो घंटा 20 मिनट के अराउंड यहाँ पे लगने वाला है। फुल चार्ज हो जाता है दो घंटा 20 मिनट में, तो आई थिंक यार वो भी एक प्रोग्रेस में आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी बात रही यार इन द एंड कैमरा की, तो यहाँ पे मैं कहूंगा इन्फिनिक्स ने इस बार मुझे काफी ज्यादा इंप्रेस किया है। बैक में आपको 50 मेगापिक्सल का एक कैमरा देखने को मिलता है, बाकी दो मेगापिक्सल के कोई फालतू से कैमरा आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। बात रही है 50 मेगापिक्सल कैमरे की, तो सबसे सही चीज इस बार इन्फिनिक्स ने करी है कि यार इसका जो कलर करेक्शन है, जो पॉपी कलर्स अब आप आपको निकल के आगे देखते हैं वो काफी सही निकल के आएंगे। डिटेल्स वगैरह काफी सही आपको देखने को मिल जाएंगी, इंस्टाग्राम रेडी फोटोज वगैरह आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है, डिटेल्स भी और डायनेमिक रेंज भी आपको काफी सही देखने को मिलता है। सबसे सही चीज मुझे ये लगी कि लो लाइटिंग के अंदर भी इसकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है एंड कलर्स वगैरह क्या सही निकल के आते हैं यार, कोई ज्यादा इश्यू नहीं है। हालांकि मैंने एक दो चीज देखी कि जब आप पोर्ट्रेट मोड वगैरह में शॉट लो तो कभी कभी थोड़ा सा मैसअप कर देता है, वो चीज आई थिंक थोड़ी सी फिक्स करी जा सकती है। बाकी बात रही फ्रंट में इनका एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी है। अब देखो इनके साथ पहले इशू था कि फिक्स फोकस का आपको एक सेल्फी कैमरा मिलता था, मतलब आप कोई भी फोकस से फोटो खींच लो, आपका जो फेस है वो एकदम क्लियर नहीं आता था, ब्लर टाइप का रहता था। वो चीज को यहाँ पे फिक्स किया हुआ है और इसके अंदर भी जो आपको कलर्स है, लाइटिंग है, कलर ग्रेडिंग है, बहुत ही सही तरीके से इसके अंदर भी कर दी है, तो आपको काफी सही फोटोज वगैरह निकल के आएंगे, एकदम आई प्लीजिंग आपको रहेगी और काफी अच्छी से डिटेल्स भी कर देता है। और उसके अलावा एट मेगापिक्सल है तो उस हिसाब से थोड़ी बहुत स्मूथनिंग भी आपको मिलेगी, लेकिन मैं कह रहा हूं ऐसा आपको कहीं भी नहीं लगेगा कि फोटोज बेकार हैं, काफी सही लाइटिंग वगैरह, कलर्स वगैरह आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगी, काफी सही लगेगा यार। मुझे तो अभी तक कोई भी इशू इसके कलर कैमरास वगैरह में नहीं आया है, चाहे लो लाइटिंग हो चाहे आउटडोर लाइटिंग हो, दोनों ही कैमरा काफी अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं। हालांकि एट मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड भी होता तो क्या मजा आ जाता है ना, होना चाहिए था, बस अपन तो मांग सकते हैं, देना दे वो कंपनी का है। बाकी जो कैमरा इसके अंदर दिया है, मैं कहूंगा अभी तक का सबसे सही कलर्स वाला ना कैमरा आपको इसके अंदर मिलेगा, जो कलर ये प्रोड्यूस करता है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं ग्यारह हजार रुपए में ना, आई थिंक यार अभी आपको काफी सही डील देखने को मिल रही है। लेकिन देखो यहां पे अगर आपके पास कार्ड ऑफर है तो Redmi 10 Prime भी ना आपको यार दस हजार आठ सौ प्राइस में देखने को मिल रहा है, अगर आपके पास कार्ड ऑफर है। अगर आपके पास कार्ड ऑफर नहीं है, ग्यारह हजार में कोई फोन लेना है तो इन्फिनिक्स का Hot 11S I think यार अभी तक के लिए आपको बेस्ट चॉइस देखने के लिए मिलेगा। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से ड्रॉप कर सकते हो। मिलूंगा आपसे नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.